आज हम लेकर आए हैं सूजी का बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता, जिसे आप पाँच मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं। काफ़ी हेल्दी और टेस्टी है। आप इसे टिफ़िन में बच्चों के दे सकते हैं बनाकर, या आप इस तरह से कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और इसमें हमने एक कप सूजी लिया है। तो बारीक वाली हमने सूजी ली है। तो आपके घर में जो भी सूजी पड़ी हो फ्रेंड, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें हमने एक कप ही दही का इस्तेमाल किया है। जिस कप से हमने यहाँ पे सूजी लिया है उसके हिसाब से ही हमने यहाँ पे एक कप दही का इस्तेमाल किया है। तो पहले क्या करेंगे फ्रेंड्स कि इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है दही और सूजी को। बहुत ही टेस्टी नाश्ता लगता है फ्रेंड्स, और बिल्कुल बिना तेल के हम बनाएंगे इसको, काफ़ी आपको पसंद आएगा, ज़रूर ट्राई करना एक बार। और बिना हम किसी मोल्ड के बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और जितनी हमने दही ली है उतना ही हमने एक कप पानी का भी इस्तेमाल किया है। पानी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर मोटी सूजी है थोड़ा पानी अधिक लगेगा, पतली वाली है थोड़ा कम लगेगा। तो इसको अच्छे से गुठलियाँ जब तक ख़त्म नहीं हो जा रही है तब तक इसको अच्छे से हमें मिला लेना है, क्योंकि हम इसको ढक करके 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे फ्रेंड्स, ताकि जो है सूजी जो है अच्छे से फूल जाए। तो ये अभी देखने में पतला लग रहा है, लेकिन जब सूजी फूलेगी तो ये बैटर जो है बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। तो ये देखिए हमने इसको अच्छे से फेंट लिया है। अब इसको ढक देते हैं, 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। तब तक हम आलू की स्टफिंग तैयार कर लेते हैं, क्योंकि हम भरवा इसमें बना रहे हैं फ्रेंड्स भर करके। तो यहाँ पे हमने मैश किया हुआ आलू ले लिया है, इसमें प्याज डाल दें। अगर प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज को स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है। इसमें डाल देंगे लाल मिर्ची का पाउडर, स्वाद के अनुसार डालेंगे नमक। तो तीखा आप अपना जितना पसंद करते हैं उसके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर हरी मिर्च पसंद है तो आप उसे भी डाल सकते हैं बारीक काट करके। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बिना मिर्च के भी बना सकते हैं। तो ये देखिए हमने स्टफिंग तैयार कर ली है आलू की। यहाँ पे हमने लिया है छोटी छोटी कटोरियाँ जो मसाले वाली होती है फ्रेंड्स, उसको हमने लिया है। तो मैं इसी में इसको बनाने वाली हूँ नाश्ते को। तो इसमें थोड़ा सा तेल डाल करके ग्रीस कर लेंगे। तो अगर आपके पास बड़ी वाली कटोरी है तो आप उसमें भी इसको बना सकते हैं नाश्ते को। मैं छोटी छोटी कटोरियों में बना रही हूँ, देखने में भी काफ़ी सुंदर लगेगा और छोटा छोटा रहेगा फ्रेंड्स, तो खाने में भी बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। तो ये देखिए बैटर भी इधर तैयार हो गया है और हमने सारे कटोरियों को अच्छे से ग्रीस कर लिया है। बैटर देखिए बिल्कुल गाढ़ा हो गया है। तो इसमें डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे आलू की स्टफिंग में भी नमक डाला है। यहाँ पे एक छोटे चम्मच हमने यहाँ पे बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया है, अच्छे से उसको मिक्स कर लिया है। इसके बाद दो दो चम्मच इसमें हम कटोरियों में बटर को डाल देंगे।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो ये देखिए सारी कटोरियों में हमने बटर को डाल दिया है। अब जो आलू की स्टफिंग हमने तैयार की है इसकी हम छोटी-छोटी इस तरह से टिक्की की तरह बनाते जाएंगे और इसमें डालते जाएंगे। तो बहुत सिंपल और आसान सी रेसिपी है, लेकिन खाने में बहुत ही चटपटा लगता है फ्रेंड्स। और आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको काफ़ी पसंद आएगा, बच्चों को तो काफ़ी पसंद आएगा। आप इसे stuffed Idli भी कह सकते हैं। आलू की स्टफिंग हमने डाली है इसमें, बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। कुछ अलग से ज़्यादा दिक्कत मेहनत नहीं करना पड़ेगा। तो ये देखिए हमने सारी स्टफिंग डाल दी है। अब जो हमने बटर बचा के रखा था इसके ऊपर से हम डाल देंगे एक एक डेढ़ डेढ़ चम्मच के करीब, ताकि जो स्टफिंग हमने डाली है आलू का वो अच्छे से इसमें ढक जाए। तो ये देखिए हमने इसको अच्छे से इस तरह से डाल दिया है। तो इस तरह से भर करके हमें रेडी कर लेना है सारे कटोरियों को। तो जब भी कुछ चटपटा खाने का मन करे तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। तो ये देखिए हमने यहाँ पे कढ़ाई में स्टैंड लगा दिया है, डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है और इसको गर्म कर लिया है। इसमें डाल देते हैं ये अपना Idli वाला कटोरी और इसके बाद इसको ढक करके पंद्रह से बीस मिनट पकाएंगे। और ये देखिए Idli बिल्कुल फूल फूल कर तैयार हो गई है। तो इसको गैस को बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। तो उससे पहले थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल फ्लफी और एकदम अच्छे से पक गया है। तो गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो इसको इस तरह से निकाल लेते हैं। तो चाकू की हेल्प से इस तरह से थोड़ा सा हम बहुत आसानी से निकल जाता है फ्रेंड्स। इस तरह से सारे नाश्ते को निकाल करके तैयार कर लेना है। तो अगर आपको ऑयल तेल पसंद खाना नहीं है तो आप इस तरह से इस नाश्ते को बना करके खा सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन में दें या सुबह के नाश्ते में बनाएं, शाम के नाश्ते में बनाएं। मैं काट के भी दिखा दे रही हूँ, बहुत ही फ्लफ़ी और स्पंजी बना है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बना है फ्रेंड्स। ये देखिए स्पंजी भी बना है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। वीडियो कैसा लगा comment में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।